Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। इसका मतलब यह है कि Magnet Brains पर हम आपको दो चैप्टर फ्री में देने के बाद बाकी के चैप्टर्स के लिए हम आपसे कोई फी चार्ज नहीं करते हैं, ना ही कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। Magnet Brains पर आपकी बुक का पहला चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर तक ये तमाम चैप्टर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आज के इस वीडियो से हम आपकी book Indian constitution at work का नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है legislature. legislature मतलब बेसिकली हम इसमें पार्लियामेंट के बारे में बात करने वाले हैं। जो हमारी इंडियन पार्लियामेंट है उसको हम बहुत अच्छे से समझेंगे और ये चैप्टर आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Class 11th के पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन कॉम्पिटिटिव पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पार्लियामेंट का काम क्या है? पार्लियामेंट का काम है कानून बनाना। आप सोचते होंगे देश में इतने सारे कानून बन जाते हैं, इतने सारे लॉज बन जाते हैं, आखिर ये लॉ बनते कैसे हैं? इनको पार्लियामेंट बनाती है। तो पार्लियामेंट क्या ऐसे ही हवा में बना देती है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं। पार्लियामेंट का एक पूरा प्रॉपर प्रोसीजर होता है, एक प्रॉपर पूरी प्रोसीडिंग्स होती है, उस हिसाब से कानून बनते हैं। तो ये तमाम चीजें हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ कानून बनने के अलावा राज्यसभा, लोकसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, तमाम तरीके की चीजें देखने वाले हैं। फिलहाल हम एक बेसिक से स्टार्ट करते हैं। legislature मतलब क्या है? The body which legislate laws. Legislature are, are elected by the people and work on the behalf of the people. ये है कुछ legislature की इमेज, ये राज्यसभा की इमेज है। आपने देखा होगा पार्लियामेंट में प्रोसीडिंग्स वगैरह, मतलब आपने न्यूज में देखा होगा यहाँ पे हंगामा हो रहा होता है, कोई लोग चिल्ला रहे होते हैं, कई बार वोटिंग हो रही होती है, कई बार लोग टेबल पे टेबल थपथपा रहे होते हैं, तमाम तरीके की एक्टिविटीज अगर आपने कभी न्यूज चैनल देखा होगा तो आपको बिल्कुल मिलेगी, और नहीं देखा होगा तो आपको बहुत सारी एक्टिविटीज यूट्यूब पर भी मिलेगी, एक बार देखिएगा उन सारी चीजों को, ठीक है। अब इन legislature में कौन इलेक्ट होता है? इन legislature में member of parliament MP elect होते हैं, है ना। हर पांच साल में चुनाव होते हैं, आपको पता है हमारे देश में हर पांच साल में चुनाव होते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक एक इंसान, एक एक मतलब हर कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक एक लोग, एक एक एमपीज जीतते हैं ना, एक एक लोग दिल्ली में बैठ के लॉज बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको कुछ इस, आप इसको कुछ इस तरीके से समझिए कि ये हो गई हमारी, ये हो गया हमारा कंट्री, ठीक है, ये हमारा कंट्री का सदर्न पार्ट है, ठीक। अब एंटायर कंट्री को क्या करते हैं, छोटी छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर देते हैं, अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से डिवाइड कर दिया हमने इसको। यहां से एक इंसान जीतेगा, यहां से एक, यहां से एक, यहां से एक, यहां से एक। अब जो यहाँ पे जीतता है वो क्या होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जिन्हें कि हम एमपीज कहते हैं।
मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट फिर देखते हैं कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के सबसे ज्यादा एमपीज है। मान लो बीजेपी के सबसे ज्यादा एमपी है तो वो लोग फिर प्रधानमंत्री चुन लेंगे कोई भी बीजेपी का, ठीक है। अगर कांग्रेस के सबसे ज्यादा एमपी रहे तो कांग्रेस वाले लोग क्या करेंगे, कांग्रेस वाले एमपी क्या करेंगे, अपना किसी को, अपने कोई पॉलिटिकल पार्टी से किसी को प्रधानमंत्री चुन लेंगे। तो entire country has been divided into different constituency, मतलब पूरा देश को हम अलग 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 कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर देते हैं और फिर जिस पॉलिटिकल पार्टी के सबसे ज्यादा एमपी होते हैं वो लोग अपने प्रधानमंत्री बनाते हैं, ठीक है। तो legislature में क्या होता है, हम लेजिस्लेटर को इलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। legislature में क्या हो रहा है, हम लेजिस्लेटर, इनको हम लेजिस्लेटर भी कह सकते हैं, ठीक है। ये एमपीज क्या करते हैं, ये एमपीज बाद में कानून बनाते हैं पार्लियामेंट में बैठ के, लॉ मेकिंग। ये लोग क्या करते हैं, कानून बनाते हैं, जो कि हम चैप्टर में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको सारी चीजें वैसे वैसे क्लियर होती नजर आएगी, ठीक है। इतना आप समझ गए, इतनी क्लैरिटी आपको यहां पे हो गई है। वापस हम अपने कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। Now question how its function, state level, how it control the executive, ये तमाम तरीके के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। अच्छा, हमारे यहाँ legislature में भी हायरार्की होती है। एक तो पार्लियामेंट है, ठीक है, एक पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट कहाँ पे है? पार्लियामेंट है दिल्ली में, पार्लियामेंट है ना, ये कहाँ पे? ये दिल्ली में है, न्यू दिल्ली, ठीक है, दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट में आपने सुना होगा लोकसभा है, लोकसभा है, देन राज्यसभा है, लोकसभा है एंड देन राज्यसभा है, ठीक है। फिर और अगर हम मैं इसके डिटेल में आऊं तो स्टेट लेवल पे भी क्या होता है, स्टेट लेवल पे भी विधानसभा होती है ना, स्टेट लेवल पे भी क्या होता है, विधानसभा होती है, विधानसभा, जिसको कि हम क्या कहेंगे इंग्लिश में, इसे इंग्लिश में कहा जाता है state legislative assembly, state legislative, state legislative assembly से क्या कहा जाता है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता है। स्टेट में आपने आपके स्टेट में देखा होगा किसके चुनाव होते हैं, यहाँ पे हम लोग चीफ मिनिस्टर को चुनते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे किसके चुनाव होते हैं, यहाँ पे पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर को चुनते हैं, है ना, यहाँ चीफ मिनिस्टर का, प्राइम मिनिस्टर का। तो ऐसा नहीं है जो legislature है वो सिर्फ सेंट्रल लेवल पे, स्टेट लेवल पे भी कुछ ना कुछ एग्जिस्ट करता है, उसको भी हम लोग इस पूरे चैप्टर में बहुत अच्छे से डील करेंगे, ठीक है, इसको भी हम इस पूरे चैप्टर में बहुत अच्छे से समझेंगे। क्लियर है? इतनी चीजें आपको यहाँ पे एक ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे लग गई है। बाकी हम लोग और क्या-क्या डील करने वाले हैं उनको भी देखते हैं, फिर कमिंग वीडियो से जो नेक्स्ट वीडियोस होंगे उसमें आपको एक अच्छे से सारे लेक्चर्स मिलना शुरू हो जाएंगे।
What we are going to study in this chapter, हम इस पूरे चैप्टर में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। Why do we need a parliament, हमें पार्लियामेंट की आखिर आवश्यकता क्यों है, सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे। क्या बिना पार्लियामेंट के काम नहीं हो सकता था? ठीक है, पार्लियामेंट की जरूरत क्यों है, ये पहला सवाल होगा। Why do we need two houses of parliament, Rajya Sabha या लोकसभा। अब अच्छा पार्लियामेंट है वो तो ठीक है, लेकिन हमें दो हाउस ही क्यों चाहिए, लोकसभा भी चाहिए राज्यसभा भी चाहिए। सिर्फ लोकसभा से काम नहीं हो सकता था, राज्यसभा की क्या आवश्यकता है, तो हम इसे समझेंगे। How does what does the parliament do, अब ये पार्लियामेंट काम क्या करती है इसे देखेंगे। How does the parliament make laws, parliament कानून कैसे बनाती है उस पूरे प्रोसेस को समझेंगे। How does the parliament control the executive, parliament executive को कैसे कंट्रोल करती है। एग्जीक्यूटिव मतलब यहाँ पे सरकार है ना, पिछले वाले पिछले वाले चैप्टर में हम लोग एग्जीक्यूटिव पढ़ के आए, तो पार्लियामेंट मंत्रियों को, प्राइम मिनिस्टर को कैसे कंट्रोल करती है। आपने देखा होगा ना, जवाब मांगते हैं लोग, जो अपोजिशन के लोग रहते हैं वो हमेशा सरकार से जवाब मांगते हैं, सवाल करते हैं, सरकार को जवाब देना पड़ता है। तो एक तरीके से क्या हो रहा है, वह एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करती है। डेलिब्रेशन एंड डिस्कशन, डिस्कशन के माध्यम से अप्रूवल और रिफ्यूजल ऑफ लॉ, या तो लॉ को पास कर देंगे सब लोग या लॉ को पास नहीं होगा। फाइनेंशियल कंट्रोल, बजट जो होता है वो पार्लियामेंट में पास होता है, तो फाइनेंशियल कंट्रोल सबको पता होता है कितने रुपए कहां पे खर्च हो रहे हैं। Then no confidence motion, no confidence motion मतलब कि लोगों के, अब जो पार्लियामेंट के लोग हैं उनको सरकार पे कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है। What what do the committees of parliament do, अब पार्लियामेंट में बहुत सारी कमिटीज होती है, वो क्या करती है, जैसे आपके स्कूल में बहुत सारी कमिटीज होगी, आपके कॉलेजेस में बहुत सारी कमिटीज होगी, स्कूल में बहुत सारी कमिटीज होगी, ये आखिर काम क्या करती है। कल्चरल वाले कल्चरल काम करते होंगे, लिटरेरी वाले वो करते हैं, तो वैसे ही पार्लियामेंट में भी बहुत सारी कमिटी होती है। अब यहाँ पे कल्चरल और लिटरेरी तो काम नहीं होगा ना, यहाँ पे तो कुछ दूसरी एक्टिविटीज होगी, तो वो कमिटीज क्या करती है उसके बारे में देखेंगे। How does the parliament regulate itself, parliament अपने आप को कैसे रेगुलेट कर रहा है, क्या पार्लियामेंट के कोई लॉज हैं क्या कि जिससे पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स चल रही है। तो इन तमाम क्वेश्चन के आंसर मैं आपको इन कमिंग वीडियोस में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो कमिंग वीडियोस में आपको एक अंडरस्टैंडिंग लग जाएगी, एक कमिंग वीडियो से आपको एक जो भी हमने इस वीडियो में समझा उसको हम लोग डिटेल में जाके समझेंगे और आपको एक पूरे चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी, ठीक है। I hope सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि इस पूरे चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं। याद रखिएगा ये जो चैप्टर है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लस ये CBSE का जो लेटेस्ट सिलेबस है, जो CBSE ने जो आपका Political Science का सिलेबस रिवाइज कर दिया है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे वीडियोस हैं। सो आप सो यहाँ पे जो वीडियोस है वो एकदम लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग है, तो इस चीज़ को लेके आप मत घबराइएगा। विथ एडिशनल टॉपिक या जो भी चेंजेस CBSE ने किए हैं उन उन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के यहाँ पे आपको Magnet Brains पर वीडियोस मिलेंगे। सो Magnet Brains के वीडियो आप लोग यूट्यूब से एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते, तो इसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप Brains dot com या फिर सिर्फ Magnet Brains डॉट कॉम करके गूगल पे सर्च कीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। अगर आप थोड़ा सा नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज। यहाँ CBSE K twelve English, Hindi, IIT JEE NEET, UPSC, CUET तमाम तरीके के वीडियोस आपको मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं जाता हूँ CBSE के ट्वेल्व इंग्लिश में। जैसे मैं CBSE के ट्वेल्व इंग्लिश में गया, यहाँ सभी क्लासेस ओपन अप हो जाएंगी। मैं जाता हूँ Class 11 में, Class 11 को टच किया, यहाँ पे Class 11 के सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको नजर आएंगे। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको Class 11 का Political Science नजर आएगा। और जैसे ही आप Class 11 के Political Science पे जाते हैं, यहाँ पे आप वॉच नाउ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे Class 11 Political Science के वीडियोस नजर आएंगे। ये जो वीडियोस होंगे ये आपकी एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग होंगे, चैप्टर वाइज होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज यहाँ पे आपको वीडियोस वीडियोस अरेंज होंगे। ठीक है, तो आप यहाँ पे जाके किसी भी वीडियो को ओपन अप कर सकते हैं, प्ले कर सकते हैं और आपको कुछ इस तरीके से वीडियोस यहाँ पे ओपन अप हो जाएंगे। So it is up to you. अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, यूट्यूब से वीडियो नहीं मिल पा रहे तो आप वेबसाइट के माध्यम से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। वेबसाइट से भी नहीं पढ़ना है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, प्ले स्टोर पे जाके Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से भी आप इन वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। Magnet Brains एक कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में पढ़ाई जाती है, साथ ही साथ कंपटीशन लेवल की भी तैयारी यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में करवाई जाती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।